उसके आवाज को दबाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा कार्य किया है। देश की जनता सुनना चाहती है, देखना चाहती है, और आप में हिम्मत है तो बताइए। सिर्फ और सिर्फ रामविलास पासवान जी का ही घर दिखाई दिया था, यह किसके इशारे पे हो रहा है? पूरा देश देख रहा है। कहते हैं हमारे सबसे अच्छे मित्र चले गए, उनके पुत्र के साथ क्या हो रहा है? क्या मोदी जी आप नहीं देख रहे हैं? नहीं तो सरबन्नी के किसी तालाब में आप मछली मारते नजर आते।
नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और मैं हूं आपके साथ शर्मिला चौहान। आज एक बार फिर से लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान चर्चे में हैं, लेकिन वो इस बार राजनीतिक गतिविधियों की वजह से नहीं, अपने बंगले को लेकर चर्चे में हैं। वो बंगला जो 32 साल से जिस बंगले में अपने पिता के साथ वो रह रहे थे, वो बंगला जिस बंगले से चिराग पासवान की कई सारी यादें जुड़ी हैं, लेकिन ये वही बंगला है जिस बंगले को खाली करना नहीं चाह रहे थे चिराग पासवान। आखिर क्यों? चलिए इस क्यों का जवाब हम लेते हैं, सीधा चलते हैं लोजपा रामविलास के नेता कृष्ण कुमार कल्लू से जुड़ते हैं। हमारे साथ कृष्ण कुमार कल्लू जी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। चिराग पासवान को आखिर इतना मोह इस बंगले से क्यों है? क्योंकि जैसे ही स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का निधन हुआ था, उसके छह महीने बाद ही ये नोटिस आ गया था, बंगले को खाली करने का नोटिस आ गया था। लेकिन उसके बाद अब करीब एक साल से अधिक होने वाले हैं, चिराग पासवान ने नोटिस का जवाब नहीं दिया। चिराग पासवान अब भी बंगला खाली नहीं कर रहे थे, आखिर क्यों?
कौन कहता है, कौन कहता है कि चिराग पासवान जी बंगला नहीं खाली कर रहे थे? उन नेताओं से जाकर पूछिए जिन नेताओं के द्वारा इशारे पर उन्हें नोटिस भेजा गया था और उस नोटिस को उन्होंने जवाब दिया था और एक्सटेंशन का उन्होंने बिल पे किया है। इस नेता को, इस बच्चे को किसके इशारे पे ये सब किया जा रहा है? देश की जनता देख रही है। आज इनको जब वोट चाहिए था दलित का, तो रामविलास पासवान के इन्होंने यूज किया और यूज करके आज उनके पुत्र को जिस तरीके से इनके द्वारा फेंका जा रहा है, उनके सामान को फेंका जा रहा है, पूरा देश देख रहा है। एक दलित का बेटा जो सिर्फ बिहार की जनता की आवाज उठा रहा था, उसके आवाज को दबाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा कार्य किया है। मुरली मनोहर जोशी, लाल कृष्ण आडवाणी के बंगले को भारतीय जनता पार्टी क्यों नहीं खाली करवा रही है? क्या नरेंद्र मोदी जी आपके पास जवाब है? अमित शाह जी आपके पास जवाब है? जेपी नड्डा जी आपके पास जवाब है? अगर है तो देश की जनता को बताइए। देश की जनता सुनना चाहती है, देखना चाहती है। और आप में हिम्मत है तो बताइए।
बिल्कुल, लेकिन आपने जो बात कही है तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि जो लुटियंस जोन है, जहाँ पे चिराग पासवान रहते थे, जहाँ पे रामविलास पासवान रहा करते थे, उस पूरे जोन में कई ऐसे केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं जो अब भी उस बंगले में काबिज है, लेकिन वो बंगला खाली नहीं कर रहे हैं।
क्या मोदी जी में हिम्मत है? अमित शाह जी में अगर हिम्मत है तो लाल कृष्ण आडवाणी जी का घर क्यों नहीं खाली करवाते हैं? मुरली मनोहर जोशी का घर क्यों नहीं खाली हुआ? सिर्फ और सिर्फ रामविलास पासवान जी का ही घर दिखाई दिया था। एक दलित का बेटा जो राष्ट्रवादी है, जो बिहार की जनता की बात करता है, यह किसके इशारे पे हो रहा है? पूरा देश देख रहा है।
किसके इशारे पे हो रहा है? कहीं ना कहीं चिराग पासवान तो खुद को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हनुमान कहते हैं। आज भी बीजेपी को लेकर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर उनका सॉफ्ट कॉर्नर है। तो क्या आप लोग ये कहना चाह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही चिराग पासवान को ये बड़ा झटका दिया है?
ये पूरे षड्यंत्र गेम का जो रचा हुआ है बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार और हमारे गद्दार चाचा 420 पशुपति कुमार PARAS, रामविलास पासवान जी के आशीर्वाद से यह व्यक्ति आज केंद्र में मंत्री बना हुआ है। क्या 420 एमपी को अपने में शामिल करके भारतीय जनता पार्टी कौन सा तीर मार दिया है? इन्होंने अपने जो मंत्री बने हैं अपने क्षेत्र में, अपने पूरे देश के लिए इन्होंने क्या किया? ये 420 सांसद जो मंत्री बने हुए पशुपति कुमार PARAS जो गद्दार है।
लेकिन मंत्री तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ही इशारे पे बने थे।
प्रधानमंत्री जी को सोचना चाहिए कि किस गद्दार को अपने, अपने कैबिनेट में जगह दे दिया है। आज उसी भगवान का मंदिर टूट रहा है जिसको वो भगवान मानते थे, रामविलास पासवान को। अरे पशुपति कुमार PARAS जी, गद्दार सामने क्यों नहीं आते हैं? आपके मुंह में दांत नहीं है, जीभ नहीं है? आइए सामने जनता को बताइए कि आपके करतूत कितना खराब रहा है। उस बाप ने अपने पुत्र को आपके गोदी में छोड़कर गया था दूध की बोतल देने के लिए, न कि बीस पिलाने के लिए। आपने तो उसको बीस पिला दिया। जिस तरीके से घर का सामान फेंका जा रहा है, इन्होंने 7 दिन का वक्त मांगा था, क्योंकि जितना बड़ा बंगला है उस बंगले को खाली करने के लिए कम से कम 10 दिन का, 7 दिन का समय चाहिए, और प्रशासन के द्वारा सम्मान को फेंका जा रहा है।
लेकिन प्रशासन तो कह रही है, जो केंद्रीय टीम आई हुई थी बंगला खाली कराने के लिए, वो तो ये कह रही है कि करीब साल भर हो चुके हैं नोटिस दिए, लेकिन फिर भी वो मान नहीं रहे हैं, वो डटे हुए हैं।
नोटिस का एक्सटेंशन हो रहा था, उसका पैसा केंद्र सरकार को जा रहा था, जिस विभाग को जाता है वो कागजात है हमारे पास, जो समय आने पर राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रस्तुत करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी केंद्र को जवाब देना होगा कि एक दलित के पुत्र के साथ इन्होंने ऐसा क्यों किया। देश की जनता इन्हें मुंह तोड़ जवाब दे देगी। आइए 2024 में खूंटा ठोक के मैं आपके बोलता हूं, हम तैयार हैं, आप देखिएगा।
तो चलिए कल्लू जी, इतना बता दीजिए कि जब अब चिराग पासवान कह रहे हैं कि उन्होंने एक्सटेंशन लेटर भी दिया था, उन्होंने बाकायदा राशि भी दी थी इसको लेकर, लेकिन फिर भी जब उनका बंगला खाली करवाया जा रहा है तो क्या वो न्याय संगत बंगला खाली कर देंगे या भी डटे रहेंगे?
बिल्कुल हम बंगला खाली कर रहे हैं। हमने सुरक्षा से 7 दिनों का समय मांगा था कि जितना बड़ा बंगला है, जितना हमारा सामान है, जितनी हमारी उसमें तस्वीरें रखी हैं, हमारे जो बड़े साहब हैं, हमारे जो पिता समान हैं, उनकी जितने तरीके का, अ, इनाम जो दिया गया था, जो उनको पुरस्कृत किया गया था, सभी सामान को, अ, निकालने में, सजाने में 7 दिन का समय हमने मांगा था। इन लोगों ने समय नहीं दिया। एक दलित के बच्चे के घर को इन्होंने बर्बाद कर दिया, सिर्फ और सिर्फ क्यों? तो ये बिहार की जनता और बिहार की आवाज उठाता है। इन्होंने 15 सीट पे चिराग पासवान जी को मजबूर कर रहा था बिहार विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए। हम लोगों ने नहीं माना, क्योंकि हम लोगों को बिहार की जनता के हित के लिए और हमको जो कदम उठाना पड़े वो करेंगे। और हम लोगों ने एनडीए के रा-, रेड कारपेट को ठुकराया था। मैं आपको विश्वास के साथ दिलाना चाहता हूं, क्योंकि वहां मैं मौजूद था, बारह जनपद में मैं खुद मौजूद था वहां पे। और जिस तरीके से दलित के बेटा को जो अत्याचार किया जा रहा है इसके ऊपर, बिहार की जनता इन्हें 2024 में जवाब देगी, जवाब देगी।
और आखिरी सवाल ये है कि चिराग पासवान की मां और रामविलास पासवान, स्वर्गीय रामविलास पासवान की पत्नी ने कोर्ट में एक अर्जी दाखिल की थी और खबर ये आ रही है कि कोर्ट ने उसे ठुकरा दिया है।
देखिए, ये न्यायालय का प्रक्रिया है, न्यायालय पे कोई टीका टिप्पणी हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से गद्दारी भारतीय जनता पार्टी ने की है, पूरे देश की दुनिया देख रही है। दलित ही नहीं, हर वर्ग के लोग इसे कभी माफ नहीं करेंगे। आप कुछ दिन पहले देखिए, दूध में मक्खी की तरह मुकेश सहनी जी को भी निकाल के इन्होंने फेंक दिया। क्या मुकेश सहनी के वोट नहीं पड़ा इनको? 2014 में रामविलास पासवान जो दलित के सबसे बड़े नेता हैं, जो देश के दूसरे अंबेडकर कहे जाते हैं, क्या प्रधानमंत्री जी को इनका वोट नहीं मिला था? भारतीय जनता पार्टी बोलेगा, है मुंह में दम तो बोल के आके दिखाए, नहीं बोलेगा। सिर्फ दलित का वोट चाहिए। आज सत्ता में बैठे हुए मोदी जी कहते हैं हमारे सबसे अच्छे मित्र चले गए, उनके पुत्र के साथ क्या हो रहा है? क्या मोदी जी आप नहीं देख रहे हैं? आपके वो हनुमान थे और हनुमान का घर बर्बाद हो रहा है और आप देख रहे हैं।
मोदी जी को सोचना होगा। और गद्दार पशुपति कुमार PARAS चाचा, जगह उनको नर्क में भी नहीं मिलेगा, नर्क में भी नहीं मिलेगा।
पशुपति PARAS CHIRAG पासवान के चाचा के पहले अपने भाई यानी कि रामविलास पासवान के छोटे भाई हैं, और ऐसे में क्या पशुपति PARAS ने कोई भी कोशिश नहीं की उस बंगले को बचाने के लिए?
ये तो पशुपति कुमार PARAS जी से जाकर सवाल कीजिए ना कि जो मंदिर को आज तोड़ा जा रहा है, जिस मंदिर के अंदर से उसकी जो सामग्री होती है उसको बाहर फेंका जा रहा है। पशुपति कुमार PARAS, आप यही बोलते थे कि रामविलास पासवान हमारे भगवान हैं, तो भगवान के मंदिर को खाली कराया जा रहा है। आप किस बिल में घुस गए हैं? जवाब क्यों नहीं देते हैं? उसी भगवान के पूजा करते करते आज आप केंद्र में मंत्री बने हुए हैं, नहीं तो शहरबन्नी के किसी तालाब में आप मछली मारते नजर आते, मछली मार-, मारते नजर आते।
बिल्कुल, तो नाराजगी आप देख रहे हैं किस तरह से नाराज हैं लोजपा रामविलास के नेता और जो CHIRAG पासवान के हनुमान हैं कृष्ण कुमार कल्लू। साफ तौर पर CHIRAG पासवान का बंगला उनसे छिन रहा है। ये वो बंगला है जिसमें CHIRAG पासवान जन्मे थे, ये वो बंगला है जिसमें CHIRAG पासवान जिनसे सबसे ज्यादा प्यार करते थे, जिन्हें अपना भगवान मानते थे, वो उस बंगले में रहे और उनकी स्मृतियां CHIRAG पासवान और उनके परिवार के साथ है। और उस बंगले को खाली करने का आदेश CHIRAG पासवान को बहुत पहले मिल चुका था, लेकिन अब CHIRAG पासवान को उस बंगले को खाली करने पर मजबूर कर दिया गया है। और इसको लेकर तमाम लोजपा रामविलास की जितने भी नेता हैं वो नाराज हैं। खुद CHIRAG पासवान भी इससे काफी आहत हैं। अब देखना ये होगा कि CHIRAG पासवान का अगला कदम क्या होता है, क्योंकि साफ तौर पर लोजपा रामविलास के नेता ने बताया है कि अब देखते जाइए कि CHIRAG पासवान का अगला कदम क्या होता है। तो अब देखना ये होगा कि इसके जवाब में CHIRAG पासवान क्या अगला कदम उठाते हैं। नमस्कार।